बेटा दरमियान में पढ़ लीजिएगा। स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं जी टॉपिक।
यार तू अच्छा प्रोफाइल पिक्चर देखता है। क्यों?
बेटा माइक ऑफ कर दो। स्टूडेंट्स माइक ऑफ रखें बेटा।
किसी ने पिक्चर ऐसे काम के लिए ना मैं कॉर्नर में हूँ।
रयान हाशमी, रयान हाशमी माइक ऑफ कर दो बेटा। अच्छा बेटा टाइट्रेशन कर्व अभी आपको सिखाऊंगा ना
सर आप क्वेश्चन टेन का ए करवा देंगे?
मैं बेटा। मुझे एक मिनट सिर्फ, मैं आज जरा अपने पसंद के पहले क्वेश्चन करवा दूं बेटा। एक ये अभी, ये अभी हम नहीं कर रहे बेटा ये वाला, ठीक है। जो ग्राफ वाले हैं, ग्राफ वाले हम एक ही उसमें करेंगे।
And sir before we start,
और
graph syllabus में है क्या?
आपने अपने नोट्स में एक क्वेश्चन दिया था जिसका आपने आंसर भी हमें बताया था। हम दो तीन का आंसर बिल्कुल अलग आ रहा है उससे।
कौन सा क्वेश्चन है बेटा?
वो सर बफर सोल्यूशन का था and the addition of an acid and a base, अलग अलग पार्ट्स में वो क्वेश्चन था पीएच 9.65 में हमारा बिल्कुल अलग आंसर आ रहा है।
हाँ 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 हाँ, नहीं आंसर तो सेम आना, सेम आंसर आना चाहिए बेटा। चलिए उसको भी देखते हैं, उसको भी देख लेते हैं।
ओके।
अच्छा क्वेश्चन नंबर इलेवन मैंने कल
तो एसिड बेस टाइट्रेशन वाला कर्व है क्या सिलेबस में?
बेटा एएस में है, एएस में है, लेकिन आपको मैंने बताया है कि ए टू में,
तो मैं तो मैं तो भूल गया, तो अगर नहीं करूँ चलेगा ना?
ए टू में, ए टू में बेटा वो दोबारा पूछ सकता है, ठीक है, क्योंकि उसने कहा हुआ है कि एएस में से कुछ भी दोबारा पूछा जा सकता है। अच्छा बेटा मैं भी फिलहाल यहाँ से स्टार्ट कराऊंगा।
ओके सर।
आज आपको मैंने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और फिर फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन जो एक तरह के क्वेश्चन हैं वो पहले डिस्कस करने हैं। इसमें ये कह रहा है बेटा कि a buffer solution was prepared by dissolving 2.04 gram of gallic acid, sorry
sir जी हमको क्वेश्चन नंबर सेवन का पार्ट सी करवा दें, वन टू।
करेंगे सारे बेटा, सारे करेंगे, सारे करेंगे, जो जो आप कहेंगे ना वो सारे क्वेश्चन होते रहेंगे।
ठीक है सर जी।
A buffer solution was prepared by dissolving 2.04 gram of gallic acid in 250 cubic centimeter of solution containing this gallate ion. देखो बेटा इसने ना आपको यहाँ पर बफर सॉल्यूशन की पीएच पूछी है और आपको पता है कि बफर जो है, बफर उसमें दो चीजें होती हैं, एक वीक एसिड होता है और एक उसका सॉल्ट होता है, जिसको आप कॉन्जुगेट बेस भी बोल सकते हो बेटा, उसको आप कह सकते हो कॉन्जुगेट बेस, ठीक है। तो अब यहां पर जो वीक एसिड है वो तो गैलिक एसिड है, उसका फॉर्मूला दिया हुआ है उसने C seven H six O five, और एक उसका सॉल्ट है भाई, ये जो नेगेटिव पार्ट होता है ये सॉल्ट ही होता है ना, ठीक है। तो अगर आपको पहले तो वो कह रहे हैं कि आप इसको डिफाइन करें, डिफाइन क्या है बेटा? A solution which resist the change in pH when small amount of acid or alkali is added to it, ये बेटा इसकी डेफिनेशन होगी, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको ये पूरा, इसने सिर्फ एसिड लिखा हुआ है ना, तो आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होंगे भाई सॉल्ट किधर है, तो देखो ये इस तरह है C seven H six O five, ये डिसोसिएट हो रहा है C seven H five O five minus. जो इसका सॉल्ट है ना वो इस तरह होगा, C seven H five O five N A, C seven H five O five negative N A plus ऊपर एच। बेटा ये इस तरह बेसिकली ऐसे है। तो उसने यहाँ पर कहा हुआ है कि जो गैलिक एसिड है ना, this one, this is the gallic acid, ये कितना है 2.04 ग्राम है। कितने वॉल्यूम में? 250 में है। भाई आपको कंसंट्रेशन भी निकालनी होगी, जो आप इसके मोल्स निकालोगे ना अभी 2.04 ग्राम गैलिक एसिड के, वो 250 में होंगे, आप इसको 1000 में लेके जाओगे। क्यों? क्योंकि भाई आपको पीएच निकालनी है। पीएच निकालने के लिए आपको पता है ये फॉर्मूला आप यूज करोगे, के ए का expression C seven H five O five minus H plus और concentration of unionised acid C seven H six O five. यही फॉर्मूला है ना। के ए देखो उसने दिया हुआ है, ये सॉल्ट है बेटा, दिस इज सॉल्ट, यहाँ वैल्यू पुट करोगे, ये आपका एसिड है, तो एच एन निकाल के पीएच निकालना है बेटा। तो जरा जल्दी से कर सकते हो, शाबाश, ट्राई कर दो। मैंने आपको बेसिक थीम तो बता दी है कि इसमें क्या क्या करना है आपने। के ए गिवन है, सॉल्ट की कंसेंट्रेशन भी गिवन है, सिर्फ सिर्फ एसिड के मोल्स निकालो, और ये जो एसिड के मोल्स निकालोगे ना ये 250 में होंगे, कंसंट्रेशन निकालनी है ना भाई, तो 1000 में जाना पड़ेगा आपको, तो एच आइन निकल आएंगे और फिर पीएच में आपने उसको कन्वर्ट करना है। तो बेटा आप लोग मुझे वैल्यूज बताते जाएंगे। मोल्स ऑफ गैलिक एसिड, भाई बताएं मोल्स ऑफ गैलिक एसिड कितने आ रहे हैं भाई? मैस है 2.04, बेटा एमआर कितना है गैलिक एसिड का? ये फॉर्मूला दिया हुआ है, इसका जरा फॉर्मूला मैस निकालो क्या आ रहा है जी स्टूडेंट्स।
वन सेवेंटी आ रहा है सर।
बेटा बाकी बच्चे भी चेक कर लें, यही है ना सबका। और बेटा इसको कैलकुलेट करो जरा, एक्टिव होकर बैठना है।
Sir one second.
हाँ,
जी सर यही आ रहा है, मोल zero point zero one two आ रहे हैं।
Zero point Zero one two.
Zero one two.
अब बेटा ये मोल्स कितने वॉल्यूम में है जरा बोलिएगा।
Sir two fifty.
देखो मेरी बात सुनो, ये स्क्वायर ब्रैकेट, ये स्क्वायर ब्रैकेट का क्या मतलब होता है? Moles in 1 cubic decimetre मतलब 1000 क्यूबिक सेंटीमीटर में बताने हैं बेटा। तो 250 क्यूबिक सेंटीमीटर में 0.012 मोल्स, तो 1000 क्यूबिक सेंटीमीटर में एक्स मोल होंगे। X is equal to 1000 times 0.012 divided by 250। क्या आंसर आ रहा है भाई?
Zero point zero four eight.
Sir zero point zero
zero, zero point zero four eight.
eight sir.
अब बेटा आप सिर्फ बहुत ही आसान है, के ए का एक्सप्रेशन यूज करो और उससे एच आइन निकालो और पीएच के फॉर्मूला में पुट कर दो। तो बेटा इसमें मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूं। What is के ए? के ए बेटा ये दिया हुआ उसने 3.89 times 10 raised to power minus 5। Salt कितना है भाई? Salt gallate ion, this is the salt भाई।
Zero point zero six. H ions are unknown. और बेटा आपके पास यहाँ पर जो गैलिक एसिड है उसकी कंसंट्रेशन है 0.048। बेटा एच आयन जरा निकाल लो यहाँ से।
तो three point one one two ten raise to minus five.
Three point one one.
Two point,
Sir three point three point one one two into ten raise to minus five.
अब बेटा ये एच आयन आया ना, इसको पीएच के फॉर्मूला में पुट करो, minus log concentration of hydrogen ion, तो क्या आंसर आएगा?
Four point five
Sir four point four point five one.
Four point five.
4.5, हाँ 4.51 बेटा ये आ रहा है 4.5, ठीक है,
One sir.
सर अगर ये वीक एसिड होता तो हम लोग H plus और सॉल्ट की कंसंट्रेशन को सेम मानते हैं ना, जो हम एक्स स्क्वायर।
शाबाश, बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन इसमें क्योंकि सॉल्ट भी है ना, बफर है ना, बफर में तो सॉल्ट भी होता है।
ठीक है सर।
ये जो सॉल्ट का आपने फॉर्मूला लिखा है C seven H five O five N A, ये C seven H six O five N A नहीं होगा?
देखो जब सॉल्ट बनता है तो एक एच की जगह मेटल आ जाता है ना बेटा।
अच्छा ओके, ठीक है ठीक है, thank you.
अच्छा अब बेटा आगे चलो बेटा, राइट टू इक्वेशंस, देखो ये आपको लिखनी है, write two equation to show how a solution containing gallic acid and gallate ion act as a buffer. देखो ये बात मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, रिपीट हो रही है। वो कह रहा है भाई अगर आप एच आयन डालोगे तो क्या होगा, कौन एक्टिवेट होगा? अगर एच आयन, इसमें कॉन्जुगेट बेस कौन है? पहले बेटा कॉन्जुगेट एसिड बेस का कॉन्सेप्ट है ना, देखो जिस तरह ये एच टू एस ओ फोर है ना आपके पास, ये अगर आप इसको आयोनाइज करवाते हो पार्शली, मतलब इस तरह H plus S H S four minus one, तो बेटा ये जो H S four minus one और एच टू एस फोर ये कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर है। जो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर होता है ना, उसमें एक प्रोटॉन का डिफरेंस होता है, एक प्रोटॉन। तो आप देख सकते हो एच टू एस फोर और H S four minus one में एक प्रोटॉन का डिफरेंस आ रहा है। और इसको मैं क्या बोल रहा हूं, this is the conjugate base. क्यों बेटा, अगर आप फॉरवर्ड रिएक्शन को देखो तो this H S four minus one has the ability to accept the proton, ठीक है। तो जब भी किसी के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाए ना बेटा, तो उसकी जो नेचर है वो बेसिक ही होती है मोस्ट प्रोबेबली, वो एज अ बेस काम कर रहा है। तो यहाँ पर अब आप जब एच आयन डालोगे ना, एच आयन, आपने इक्वेशन लिखनी है, बेसिकली इक्वेशन आपको लिखनी है, तो एच आयन डालोगे तो क्या होगा, ये गैलेट आयन रिएक्शन करेगा, C seven H five O five minus H plus से रिएक्शन होगा, C seven H six O five. ये देखो ना एच आयन को एब्जॉर्ब कर लिया। और अगर आप इसमें write two equation to show how a solution containing gallic acid act as a buffer, और अगर आप इसमें OH आयन डालते हो बेटा, OH आयन, तो बताओ फिर कौन रिएक्शन करेगा भाई अगर OH
Acid.
Gallic एसिड।
आयन डाल, जी अनआयोनाइज्ड एसिड के साथ रिएक्शन करवाइएगा, C seven H six O five O H.
Acid.
बात बंद करो यार, मैं क्लास ले रही हूँ यार।
बेटा माइक ऑफ कर दिया करें भाई, माइक ऑफ कर दें बेटा। अच्छा, साथ में वाटर बनेगा, ठीक है जी। ये देखो ना, यहां से ये अपना एच एन रिलीज करेगा, OH के साथ रिएक्शन करके वाटर बन जाएगा। ये इसने इक्वेशन लिखी है, H प्लस OH वाले भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब जरा इस पर आ जाइए, ये थोड़ा सा बेटा देखते हैं आप में से कौन बच्चा इस क्वेश्चन को समझ सकता है। जी बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए जरा एक मिनट आप लेना और सोचें क्या होगा इसमें।
सर वो लास्ट पार्ट में वो जो आपने एल्कली के साथ उसका रिएक्शन कराया है वो वाली इक्वेशन एक दफा दोबारा एक्सप्लेन कर दें।
हाँ जी ओके बेटा ये बताओ, जब मैं, अगर आपको ये मुश्किल लग रहा है तो आप अपने माइंड में एथेनोइक एसिड वाली एग्जांपल ले लो, एथेनोएट और एथेनोइक एसिड। जब हम OH डालते थे, OH, OH is a base, ये बेस है ना, तो बेटा OH के साथ कौन रिएक्शन करेगा बोलो? एसिड। एसिड रिएक्शन करेगा नहीं करेगा?
यस यस
तो इसमें एसिड यही है ना बेटा, गैलिक एसिड यही तो है। तो क्या इस गैलिक एसिड ने रिएक्शन करना है OH के साथ या नहीं करना, ये बताओ पहले।
जी
तो गैलिक एसिड क्या करेगा बेटा, एसिड की नेचर होती है अपना प्रोटॉन डोनेट करना, तो ये देखो इस पे नेगेटिव चार्जेस ना आएगा, ये अपना प्रोटॉन डोनेट करेगा। C seven H six O five है ना, तो ये H प्लस डोनेट करेगा तो ये नेगेटिव, और वो जो H प्लस डोनेट कर रहा है वो OH के साथ मिलकर वाटर बना देगा।
ठीक है ओके।
सर ऐसे क्वेश्चंस में हमें डिस्क्राइब तो नहीं करना होता ना कि जो एक्स्ट्रा ओ एच है और एच प्लस है वो।
नहीं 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 नहीं, सिर्फ इक्वेशन लिखनी है बेटा। अब जरा इस क्वेश्चन को एक दफा पढ़ो, मुझे देखो, मुझे बताओ कि आपको कुछ आइडिया भी हो रहा है, वो पूछ क्या रहा है। जी बेटा क्या पूछ रहे हैं जी इसमें,
Ka value?
तो क्या होगा? नहीं के ए तो नहीं पूछ रहा, के एज आर गिवन।
Sir equilibrium constant.
Equilibrium constant, sorry.
हाँ तो क्या आंसर आएगा?
Sir second वाले का के ए ओवर फर्स्ट वाले का के ए।
शाबाश, बिल्कुल ठीक बताया भाई। देखें पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं क्या कह रहा है स्टूडेंट। क्वेश्चन ये कह रहा है कि numerical value of K A is given. इसने आपको मेथनोइक एसिड और ये दूसरा एसिड है पायरुविक एसिड, दोनों के लिए उसने आपको के ए की वैल्यू बता दी है। और फिर उसने an equilibrium mixture containing two acid base pairs, देखो ये यहां पर एज अ बेस काम कर रहा है, ये एज एन एसिड। क्यों? क्योंकि ये बेटा एक्सेप्ट कर रहा है प्रोटॉन को। अब अगर आप फॉरवर्ड रिएक्शन को देखो ना तो ये जो मैंने लगाया है, अगर आप बैकवर्ड रिएक्शन को देखो तो फिर उल्टा होगा। बैकवर्ड रिएक्शन अगर आप इसको देख रहे हो ना, आ, अगर आप बैकवर्ड रिएक्शन इसको देख लो बेटा ऐसे, तो फिर ये आपका एसिड हो जाएगा, ये आपका बेस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो बेटा ये अपना प्रोटॉन डोनेट करेगा, ये एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, तो आपको पहले रिएक्शन थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना है। अच्छा, अब आप इसके लिए जरा के इक्वेशन तो लिखे ना, उसने इसको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को के ई क्यू कह दिया, ठीक है ना, ऐसी नाम दे दिया एक। जरा आप इसको लिखें, कैसे लिखेंगे? आपको पता है कि राइट हैंड साइड टॉप पे आएगी, ये राइट हैंड साइड बेटा इसको ऊपर लिखना है। Concentration of H C O two H times C H three C O C O two minus divided by H C O two minus और C H three C O C O two H, ये ऐसे होगा जी। बेटा ये इक्वेशन के इक्विलिब्रियम ये है, लेकिन आपने इसकी वैल्यू बतानी है ना भाई कि इसका आंसर क्या आ रहा है, ये बताना है आपने। बताओ कि आप इसका आंसर कैसे निकालोगे। डेफिनेटली इन दो वैल्यूज को यूज करना है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मैं एसिड नंबर वन और ये एसिड नंबर टू है, वन डिवाइडेड बाय टू करूं या टू डिवाइडेड बाय वन करूं, भाई ये मुझे कौन बताएगा? इस
सर दोनों की के ए एक्सप्रेशन लिखे पे compare कर लेना।
One divide by two.
One. One divide by two.
Two divide by one.
अच्छा, एक बच्चे ने जो पहले, जिस बच्चे ने पहले आंसर दिया था वो कौन है भाई?
सर मैंने कहा था क्योंकि जो टू है वो वाला जो हमारा रिएक्शन है वो उस डायरेक्शन में जा रहा है और जो वो दूसरा है वो उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है।
हाँ मैं आपको बताता हूँ, इस बच्चे ने ठीक बताया बेटा, और एक और स्टूडेंट ने भी बीच में आंसर दिया है कि टू डिवाइडेड बाय वन होगा, और that is the right answer. कैसे? इसको समझने का बेस्ट तरीका ये है बेटा, देखो अगर हम इस तरह करें एक मिनट के लिए, एक तो है मैं इसको जुबानी बताऊं ना, उसमें आपको इतनी अच्छी समझ नहीं आएगी। मैं इस तरह करता हूं, इन एसिड को ना अलहदा अलहदा लिखता हूँ बेटा, थोड़ा सा लंबा काम होगा लेकिन आपको समझ आ जाएगी जरा अच्छे तरीके से, इसलिए इन दोनों को मैं अलहदा अलहदा करके लिख रहा हूँ। H C double O minus और एच प्लस, इसका के ए ये बनेगा भाई, बड़ा यही बनेगा ना, मुझे बता दें, कंफर्म कर दें।
जी सर।
अच्छा, दूसरा एसिड है पायरुविक एसिड, जो पायरुविक एसिड है बेटा वो है C H three C O C O O H.
Yes, sir.
ये जब आयोनाइज होगा तो C H three C O C O O minus H plus, इसका के ए का एक्सप्रेशन ये बनेगा C H three C O C O O minus H plus divided by C H three C O C O O H. अब बेटा आप ये मैं इसको अपनी आसानी के लिए इसको के ए वन कह देता हूं, इसको के ए टू। आपने ऐसा क्या करना है, मतलब के ए वन को डिवाइडेड बाय के ए टू करो तो ये एक्सप्रेशन बनेगा, या के ए two divided by के ए वन करो तो ये एक्सप्रेशन बनेगा। आपने ये एक्सप्रेशन बनाना है।
Sir two over one होगा।
जी बेटा, आप क्या कहते हैं,
K A two over K A one.
Sir K A two over one.
कैसे पता चला, कैसे पता चला?
Sir वो जो H C double O ions हैं वो मल्टीप्लाई हो रहे हैं C H C C double O H से।
sir जो
हम्म बेटा तो इससे आप इस तरह कर लो, इससे भी आसान इस तरह देखो, इससे भी आसान
सर जो H C O two H है वो हमारे पास इधर न्यूमरेटर में, लेकिन जो के वन में उधर डिनोमिनेटर में, तो मतलब उस
जी, ये इन्होंने सही बताया, बिल्कुल ठीक बताया भाई। इस तरीके से सोचे ना कि आप देखिए जो के ए टू है ना, ये, ये आपके पास कहां पर आ रहा है जो इक्वेशन आप बनाना चाहते हैं बेटा, कहां पे आ रहा है ये? हाँ,
Numerator.
और, और जरा ऊपर वाले एक्सप्रेशन को देखिएगा, ये जो आपके पास ये है, ये, ये कहां आ रहा है बेटा?
Denominator.
Yes, तो इसका मतलब ये हुआ के ए वन नीचे होगा, के ए टू ऊपर होगा। लेकिन अभी भी समझ नहीं आई तो कोई मसला नहीं है, हम इसको डिवाइड करके देखते हैं। हम बेटा आप इतना करें, के ए टू को डिवाइडेड बाय के ए वन करें। मैं अभी आपको पहले करके दिखाता हूँ। के ए टू को ऊपर लिखेंगे, मैं करने जा रहा हूँ के ए टू डिवाइडेड बाय के ए वन। तो के ए टू किधर है आपके पास? ये आ रहा है C H three C O C O O minus H plus divided by C H three C O C O O H. और बेटा जो आपका के ए टू है, के ए वन, वो डिवाइड होगा। मुझे ये बताएं, ये डिवीजन के नीचे डिवीजन है, तो क्या इसको मैं फ्लिप करके लिख दूं मल्टीप्लाई के साइन के साथ?
Yes sir.
Yes sir.
तो इसको मैं इस तरह करके लिख रहा हूं,
Yes sir.
Multiply by, colour change हो गए भाई, के ए वन पहले ऊपर रेड से लिखा हुआ था, मैं इससे लिख रहा हूँ, चले खैर है, H C double O H divided by H C double O minus H plus. अब बेटा आप जरा इसको अगर कैंसिल आउट कर दो, जो चीजें कट रही हैं, ये देखो ये एच प्लस एच प्लस से कैंसिल। अब जो चीजें बची हैं क्या यही इक्वेशन नहीं बन रही? बोल देखो जरा।
Yes sir.
तो basically के ए two divided by के ए वन।
Yes sir.
तो मैं इसके आसान अब बताता हूँ, ये तो मैंने बहुत डिटेल में बताया। आपने क्या करना है भाई, आपने ये देखना है कि ये जो के दोनों के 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 एक्सप्रेशन लिख लिए, ठीक है, साइड पर रफ वर्क के लिए। अब देखो ऊपर क्या आ रहा है, जो चीज ऊपर आ रही है ना वो के ए वन है या के ए टू? के ए टू ऊपर आ रहा है ना, तो के ए टू को ऊपर रखेंगे, के ए वन, और नीचे क्या आ रहा है, के ए वन नीचे आ रहा है, तो के ए वन से डिवाइड कर देंगे। सिर्फ इनकी वैल्यूज लिखें और डिवाइड कर दें बेटा, और कुछ नहीं करना। वैल्यूज लिखें और डिवाइड करें। तो क्या वैल्यूज हैं, के ई क्यू निकालना है आपने, के E Q is equal to के ए टू है four point zero seven times ten raise to power minus three और one point seven eight times ten raise to power minus four. क्या आंसर आ रहा है बेटा? डिवाइड करो जरा इसको।
Twenty two point eight seven
Twenty two point eight
seven.
seven.
Sir आपने जो ब्लू में मल्टीप्लाई किया वो समझ नहीं आया।
बेटा ये डिवाइड हो रहा है ना, ये ब्लू वाला इस तरह डिवाइड हो रहा था, राइट? मतलब ये इस तरह जा रहा था, मैं बताता हूँ। ये के ए वन है जो मैं अब लिख रहा हूँ बेटा, ये जो मैं अब लिख रहा हूँ ये क्या है बोलो?
के ए वन।
के ए वन है। ये ऐसे था ना, के ए टू ऊपर आ गया रेड कलर से और के ए वन ब्लैक कलर से। बेटा ये ब्रैकेट के नीचे ब्रैकेट आ रही है, इसको क्या फ्लिप करके ऐसे लिख सकते हैं?
अच्छा समझ आ गया।
समझ आ गया ना बेटा? तो ये फ्लिप करके लिखा बेसिक।
सर पीएच ग्राफ्स थे हमारे सिलेबस में?
सर उसने पूछा
जी बेटा,
पीएच के ग्राफ हमारे सिलेबस में है?
एस में है बेटा कि क्योंकि वर्कशीट मैंने दो साल पुरानी बनाई थी उस टाइम तो टाइट्रेशन कर्व ए टू में था, तो हम कर लेंगे ना दोबारा, क्या, क्या मसला है, दोबारा कर लेंगे, कोई मसला नहीं है।
Okay sir.
Sir उसने पूछी केसी की वैल्यू, हमें कैसे पता चला कि के ई क्यू के सी के इक्वल है या फिर के ई क्यू का मतलब के सी है?
हाँ, के के ई क्यू की के सी है ना बेटा, वो तो उसने इसको एक नाम दे दिया, बेशक इसको वो के के क्यू कह सकता था, के आ, मतलब कोई भी नाम इसका रख सकता था,
सर तो आपको कैसे पता चला कि के सी निकालना है? लाइक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट।
तो उसने यही लिखा बेटा। हाँ,
सर के सर देखिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट तो बहुत सारे हैं ना।
इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखने का तरीका क्या होता है बेटा? बस राइट हैंड साइड ऊपर रखनी है, लेफ्ट हैंड साइड नीचे। तो मुझे ये पता था इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वो पूछ रहा है, तो मैंने इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग राइट हैंड साइड ऊपर, लेफ्ट हैंड साइड नीचे, मुझे इसकी वैल्यू निकालनी थी बस।
Okay sir.
तो इसकी वैल्यू कैसे निकाली? फिर मुझे पता था कि दो एसिड्स हैं, थोड़ा टेढ़ा सा क्वेश्चन है, लेकिन आप अगर देखें ना, जो बच्चे मैथ्स में अच्छे हैं वो तो ये कहेंगे ये तो बहुत फजूल काम है भाई, ये करने की जरूरत ही नहीं है, जुबानी देखने से पता चल।
सर बेसिस की वैल्यू तो दी ही नहीं हुई है इसमें।
जी बेटा,
बेसिस की वैल्यू तो प्रोवाइड ही नहीं है, लेकिन फिर आपने सिर्फ एसिड्स के डाल के कैसे कर लिया?
ये जो के ई क्यू है इसमें क्या चीजें यूज हो रही हैं? सिर्फ एसिड्स ही यूज नहीं हो रहे क्या? ये जो के ई क्यू की इक्वेशन है ये कौन सी दो इक्वेशंस को मिलाकर बनी है, कौन सी दो इक्वेशंस को डिवाइड करके बनी है बेटा? बेटा आंसर दिया करें ना आगे से, मैं ये पूछ रहा हूँ, ये जो के ई क्यू की इक्वेशन बनी है ये मैंने किन दो चीजों को डिवाइड किया तो ये बनी है भाई?
जिस जी।
Ka1 and Ka2.
अब देखो के ए दिया हुआ है ना भाई, हमारे पास दोनों एसिड्स के के ए हैं, इन दोनों को इनको डिवाइड करके जो आंसर आ रहा था वो उसने हमें दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। अच्छा, इसको डिवाइड करके जो आंसर आ रहा था वो उसने ये दिया हुआ है हमें, तो फिर हम यही वैल्यूज बेटा लगाएंगे ना,
ठीक है सर, समझ गई।
ठीक है ना
तो सर हमने हमेशा राइट हैंड साइड ऊपर रखनी है और लेफ्ट हैंड साइड नीचे।
जी? बिल्कुल बिल्कुल यही रूल है कि राइट हैंड साइड ऊपर लेफ्ट हैंड साइड नीचे आएगी। अच्छा बेटा, अब ये कह रहा है कि आपने जो भी आंसर इसका बताया था, बताइए 22.8 समथिंग,
Eight seven.
22.9, 22.9, ठीक है। अब वो ये कह रहा है कि भाई ये आंसर बिगर है या स्मॉलर है, पहले ये बताओ बेटा, ये आंसर बिगर है स्मॉलर है?
बड़ा है।
जी देखो, अगर इस तरह हो ना, अगर इस तरह हो कि आपका एक रिएक्शन हो जिसमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, मैं एज्यूम करता हूं 50% रिएक्टेंट अनरिएक्टेड था, 50% प्रोडक्ट बना, तो केसी का क्या आंसर आएगा, 1 आएगा या नहीं आएगा?
Sir बिगर है।
यस.
जी सर।
लेकिन अगर केसी का आंसर 1 से बिगर आ रहा है, क्या मतलब है इसका कि ज्यादा चीज क्या बनी है,
प्रोडक्ट।
Product is more,
Product.
Product.
product is more. अगर केसी 1 होना तो इसका मतलब है भाई दोनों सेम अमाउंट में बना है, तभी तो वो कैंसिल आउट होके 1 आंसर आए। लेकिन अगर आंसर 1 से बिगर आ रहा है, it means there is more product. तो यहां कह रहा है कि use your value of K E Q to predict the position of this equilibrium, indicate this by placing a tick in the appropriate box in the table, explain your answer. तो आप बताएंगे value of K E Q, value of K E Q is greater than 1, 1 से बिगर है भाई, इसलिए position of equilibrium right side पे जा रहा है। अच्छा बेटा, ये अब बिल्कुल खालिसतन ऑर्गेनिक से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको वैसे थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, इसको स्किप भी कर सकते हैं हम, क्योंकि अभी आपने ऑर्गेनिक में ना एक पूरा एक टॉपिक है जिसमें आप स्ट्रेंथ ऑफ एसिड पढ़ेंगे। थोड़ा सा बता देता हूं आपको। देखो ये इथेन डायोइक एसिड है, राइट, दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है इसमें। कह रहा है ethane dioic acid has two dissociation constant Ka1, Ka2, whose pKa values are 1.23 and 4.19. पहले तो ये बताओ pKa values का एसिड की स्ट्रेंथ से क्या रिलेशन होता है?
Inverse.
Inverse.
Inverse, inverse relation. अगर नहीं याद रहता तो Ka याद कर लो ना भाई, कि जो Ka का एक्सप्रेशन होता है, Ka का, ये देखो ऊपर जो Ka का एक्सप्रेशन आपने बनाया था, Ka और H आयन में ना डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है ना। और Ka का pKa के साथ वही रिलेशन है जो पीएच का एच आयन के साथ है। क्या है मतलब जितने एच आयन ज्यादा उतनी पीएच कम, यही होता है ना, जितने एच आयन सोल्यूशन में ज्यादा उतनी पीएच कम। तो जितना के ए स्मॉल होगा ना, जितना के ए स्मॉल होगा मतलब एसिड वीक होगा, जितना के ए स्मॉल उतनी पी के ए की वैल्यू बिगर। तो बेटा अगर पी के ए की वैल्यू बिगर आ रही है इसका मतलब है वीक, अगर पी के ए की वैल्यू थोड़ी स्मॉल आ रही है इसका मतलब है स्ट्रॉन्ग। तो ये बताओ ये इथेन डायोइक एसिड के लिए ना दो वैल्यूज बता रहा है पी के ए की, एक 1.23 और एक 4.19। तो बताओ कौन सी वैल्यू आपको ये रिकमेंड कर रही है कि कहां पर प्रोटॉन आसानी से लूज हो जाएगा, जहां पर पी के ए की क्या वैल्यू है?
One point two three.
One point two three.
One point two three.
1.23 definitely जितनी स्मॉलर पी के की वैल्यू होगी उतना आप क्या होगा, एसिड स्ट्रॉन्ग है। और ये दो डिसोसिएशन कांस्टेंट इसलिए है क्योंकि भाई यहाँ पर दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ना। तो आप ये बताओ, अगर ये आपको अभी ना भी समझ आए आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है बेटा, क्योंकि ऑर्गेनिक में ये बहुत डिटेल में करना है, ये बहुत डिटेल में हमारे सिलेबस में है। आप सिर्फ मुझे ये बताना बेटा, आप सिर्फ मुझे ये बताना कि कहां से ये हमने के ए वन कर दिया, ठीक है, ये first dissociation constant. Second dissociation constant ये होगा कि अभी आप एक और प्रोटॉन भी लूज करवा सकते हो भाई, ऐसे। मेरा क्वेश्चन ये है बेटा, क्या ये दो इक्वेशन मैंने लिखी है, राइट? क्या फर्स्ट इक्वेशन में प्रोटॉन रेडीली लूज होगा या सेकंड इक्वेशन में प्रोटॉन रेडीली लूज होगा?
First
sir first में।
सर फर्स्ट वाले।
First में सर।
क्यों? रीजन बताएं, रीजन क्या आपके मन?
सर क्योंकि वो न्यूट्रल है ना, सेकंड वाले में नेगेटिव पार्टिकल्स में से निकाल।
सर सेकंड इक्वेशन बहुत ज्यादा नेगेटिविटी है।
जी बेटा देखो, बिल्कुल ठीक बता रहे हैं आप लोग, हालांकि अभी आपने नहीं भी पढ़ा ये। न्यूट्रल जो चीज है ना बेटा, वहां से प्रोटॉन आसानी से लूज होगा, लेकिन सेकंड वाले में आपका जो स्टार्टिंग स्पीशी है वो ऑलरेडी नेगेटिव है, तो वो तो प्रोटॉन को नहीं छोड़ेगा भाई, ऑलरेडी नेगेटिव आयन है, वो क्यों प्रोटॉन को छोड़ेगा, वो प्रोटॉन को ज्यादा स्ट्रांगली खींच के रखेगा, ठीक है। तो सेकंड वाले में जो प्रोटॉन की डोनेशन है वो ज्यादा मुश्किल होगी, ठीक है। तो 1.23 आप इसके लिए बताएं और 4.19 आप इसके लिए बताएं, ठीक है। लेकिन बेटा अभी आप इसको फिलहाल स्किप कर दें, नहीं भी समझ आया इसको आप छोड़ सकते हैं। मैं अगले क्वेश्चन पर आता हूं जहां पर हमने बफर के कुछ क्वेश्चंस करने हैं। हम्म, हाँ ये है,
सर आप वो वाले क्वेश्चन करवा सकते हैं जिसमें वो पीएच और बफर पूछ रहा होता है, अम, उसके अंदर बेस डाल के एसिड डाल के।
तो वो तो हमने किए हैं इतनी डिटेल में भाई, किए नहीं है वो हमने कि आपके पास एक बफर है, बताएं उसमें आप एसिड ऐड करें तो पीएच कितनी हो जाएगी, ये पूछ रहे हैं ना।
सर एक दो क्वेश्चन और करा दें।
सर मैं आपका क्वेश्चन नंबर बता देती हूँ।
वो थोड़ा सा।
अच्छा अच्छा बेटा, मैंने कहा है कि आज आप ना मेरी पसंद के कर लेंगे, कल मैं आपको जो है ना वो करवाऊंगा, क्योंकि मैंने आज वो सिलेक्ट किए जो थोड़े से आपको तंग करने वाले, जिस तरह के ये क्वेश्चन है बेटा,
सर कल साथ में
जिस तरह के बेटा ये पहले इसको चले शुरू से कर लेते हैं। पहले तो कह रहा है कि इसको एक्सप्रेशन लिख दें, ये ले के ए फॉर। अच्छा एक चीज सुन लें भाई, ये एग्जामिनर ना एच ए की टर्म बहुत ज्यादा यूज करते हैं। एच ए कोई एसिड नहीं है बच्चों, एच ए कोई एसिड नहीं है, ये उसने जो है ना एक ख्याली एसिड बनाया हुआ है जो कि वीक एसिड है। एच ए को एक वीक एसिड, जब भी उसने किसी वीक एसिड को रिप्रेजेंट करना हो ना एग्जामिनर ने, तो वो रियल एसिड के बजाय एच ए ले लेता है। तो एच ए एक वीक एसिड है, तो इसका मतलब ये रिवर्सिबल एरो के साथ जाएगा एच प्लस और ए माइनस, ठीक है। तो वो कह रहा है के ए का एक्सप्रेशन लिखो फॉर वीक एसिड, क्या लिखोगे जरा बोलो भाई।
H plus square divided by A.
H plus A minus.
अच्छा फिर कह रहा है कि राइट, अच्छा write equation to show how buffer solution consist of mixture of H A, ये वीक एसिड है, एंड इट्स सॉल्ट, ये उसका सॉल्ट है बेटा। अब आप इसकी भी इक्वेशन मैं आपको बना देता हूं बेटा, इस तरह है, ये आपका बेटा बफर है। लेकिन जो नेगेटिव पार्ट है ना, ये वही है जिसको मैं बार बार कहता है कि this is coming from salt, this is coming from salt, ये वही ए नेगेटिव है। और ये आपका बेटा अनआयोनाइज एसिड है और ये स्मॉल अमाउंट में एच आइंस हैं। चीजें आइडेंटिफाई होगी बेटा वही वाली जो मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर रहा था। अब वो कह रहा है कि write equation to show how a buffer solution consist of mixture of H A and N A control the pH when an acid और अल्कली is added. तो जल्दी से बेटा बता दो कि अगर आप इसमें एसिड ऐड करते हो H plus, कहां रिएक्शन होगा भाई? अगर H plus add कर रहे हो ए नेगेटिव के साथ, तो ए नेगेटिव H plus के साथ रिएक्शन करेगा, HA बना देगा।
ए नेगेटिव के साथ।
भाई इस पे कोई इतराज तो नहीं है ना? H plus डालोगे तो A negative is a base, negative चीज है ना, वही प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा। और अगर बेटा आप इसमें अल्कली डालते हो OH, तो कहां रिएक्शन होगा जल्दी से बोल दो।
एच के साथ
ए।
H.
HA अनआयोनाइज्ड एसिड के साथ बेटा रिएक्शन करवाओ और ये बनवा दो, ठीक है।
और वाटर बनेगा।
ये भी पहले हो चुका है। ये है मेन क्वेश्चन मेरा जो बेटा आपसे डिस्कस करना है। जरा आप लोग पढ़ें इसको बेटा, ये ट्रिकी है, इसको जरा ध्यान से सुनना है आपने।
ये जो ऊपर इक्वेशन लिखनी होती है वहाँ पे एन तो कभी नहीं लिखना होता ना, क्योंकि कहीं कहीं एमएस में लिखा हुआ है।
मेरा स्लैश डाल के लिखा होगा उसने, हाँ तो जरूरत नहीं है आपको वो करने की।
जी जी।
बस उसने पता क्या किया, उसने सॉल्ट को आ, मतलब आयोनाइज फॉर्म में नहीं लिया ना, वो अनआयोनाइज ले रहा है Na। तो ये ज्यादा ठीक है। जो सिर्फ फर्स्ट जो होता है ना बेटा, फर्स्ट वो आपका प्रेफर्ड आंसर वो होता है फर्स्ट वन। अच्छा बेटा इसको जरा पढ़िएगा और इसको आप लोग करने की कोशिश करें, दो तीन मिनट है, ट्राई कर लें।
सर उसने ए माइनस को एन ए लिया है।
जी बेटा बिल्कुल, हमने क्या ये नहीं कहा कि this negative part is coming from salt?
जी जी ठीक है।
तो ये जब भी नेगेटिव पार्ट होता है वो सॉल्ट से आ रहा होता है। स्टूडेंट्स अगर इसमें समझ नहीं आए बेटा ये दोबारा देख लें, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि ये बार बार पूछेगा। एच ए वीक एसिड होगा, सुन लो भाई, H A is your weak acid, तो रिवर्सिबल के साथ जा रहा है, ठीक है। और एच प्लस और ए नेगेटिव, ए नेगेटिव बहुत स्मॉल अमाउंट में एसिड से आ रहा है। और एन ए ए, ये जो बेटा उसने लिया हुआ है ना एन ए एन ए, ये, ये सॉल्ट है, ये जब आयोनाइज होगा, कंप्लीटली डिसॉल्व होगा N A plus A negative, तो ये जो ए नेगेटिव है एसिड से तो बहुत कम आ रहा है, this is mainly coming from salt, तो ए नेगेटिव यहां पर सॉल्ट है, ठीक है, and this is coming from salt. जब आप एसिड ऐड करोगे तो ए नेगेटिव ने रिएक्शन करना है, जब आप बेस ऐड करोगे तो आपका unionised acid H A reaction करेगा। करें जी भाई नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से करें भाई, इसके बाद एक और क्वेश्चन भी करना है हमने। अरे अब जी बेटा हो गया, किसी बच्चे का हुआ है या नहीं?
सर कल आपने पास पर से कराने हैं ना?
जी बेटा,
आपने कल पाशे पर से कराने हैं ना?
जी जी अभी आप लोगों के बेटा अ, कल का दिन भी पास पेपर होंगे। कल आप लोगों के जो क्वेश्चन मंडे से तो आगे करना है बेटा, मंडे से आगे करना है।
और सर मंडे से वो आपने जो अ, एक दो टॉपिक्स और रह गए थे।
ये सिर्फ इसलिए करवा रहा था कि बाद बच्चे जो है ना थोड़ा परेशान हो गए थे कि सर बफर के क्वेश्चन नहीं हो रहे, मैंने कहा पहले आप लोगों को करवा देता हूँ।
ओके सर ठीक है। और सर ये क्वेश्चंस ट्वेंटी फोर तक करने हैं?
तो हमेशा
जी ट्वेंटी फोर तक। जी बेटा क्या पूछ रहे हैं, कोई स्टूडेंट क्वेश्चन पूछ रहा है?
सर हमेशा स्ट्रॉन्ग जो बेस है वो हमेशा पहले स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ ही रिएक्ट करेगी।
हाँ इसने बताया, बताया भी हुआ है, ऐसे ही है बेटा कि जो इस तरह से यहाँ पर बता भी दिया है,
ओके।
सर एच एच एन की कंसंट्रेशन नहीं आ रही है, बाकी हो गया।
नहीं तो फिर पीएच तो नहीं निकलेगी भाई।
चलो बेटा मैं जरा आपको बताता हूँ ये क्वेश्चन कैसे करना है, सुनिएगा। देखो स्टूडेंट्स, इसमें थोड़ा काम करना पड़ेगा आपको। कह रहा है when chlorine dissolve in water, बड़े स्लोली बेटा मैं समझाऊंगा, अच्छे तरीके से समझना है आपने। When chlorine reacts with water, HClO and HCl is formed, ठीक है। बेसिकली ये रिएक्शन है, ये आपने एएस में पढ़ा हुआ है, जरा मुझे बताइएगा पढ़ा हुआ है या नहीं पढ़ा हुआ कि क्लोरीन और इसका रिएक्शन होता है HCl और HClO बनता है, पढ़ा हुआ है ना भाई ये रिएक्शन?
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
अब वो कह रहा है कि when the solution of chlorine are used for the water purification, the pH of solution of chlorine is kept near to pH 7 by the addition of base, ठीक है। Chlorine is dissolved in water to produce 1000 cubic centimeter of a solution containing 0.17 mole of HClO and 0.17 mole of HCl। पर ये जो मोल्स हैं क्या यही कंसंट्रेशन भी होंगी या नहीं होंगी?
Yes, sir.
Yes sir.
यही होंगी। तो आपने जब बेटा रिएक्शन किया क्लोरीन का वाटर के साथ, तो आपके पास बना HCl और आपके पास बना HClO और टोटल वॉल्यूम इज 1000। याद रखिएगा ये जो मोल्स होंगे यही कंसंट्रेशन होंगी। HCl भी 0.170, HClO भी 0.170। फिर बेटा ये कह रहा है कि a buffer solution is then prepared by adding 0.2 mole of NaOH to the solution। अब उसने क्या किया, ये जो आपके पास बेटा HCl और HClO बना हुआ था ना, इसमें क्या ऐड किया बाहर से? हाँ,
NaOH.
Sir, NaOH.
NaOH ऐड किया भाई।
NaOH.
तो अब देखो उसने ये कह दिया है कि NaOH reacts initially with HCl। NaOH पहले किससे रिएक्शन करेगा?
HCl.
HCl से। तो बेटा अब रिएक्शन नंबर वन पहले लिखते हैं, HCl plus NaOH, it gives NaCl plus water. Moles की सिचुएशन ये है कि HCl कितने मोल थे भाई?
Sir, 0.17.
जी, और देखो ये NaOH उसने सोल्यूशन की फॉर्म में नहीं डाला, इसलिए टोटल वॉल्यूम सेम रहेगा। NaOH किस स्टेट में डाल रहा है?
Solid.
Solid.
Solid, solution नहीं ऐड कर रहा। अच्छा NaOH है बेटा यहाँ पर 0.200 मोल्स। बेटा इनको तो वन टू वन रेशियो है ना, कंप्लीट रिएक्शन के लिए क्या होना चाहिए था? NaOH कितना होना चाहिए था भाई? सॉरी HCl कितना होना चाहिए था? HCl,
Point two.
Zero point two.
लेकिन 0.2 तो नहीं है ना, HCl कम है। अच्छा ये I stand for initial, but use कितने होंगे? U stand for use, use होंगे 0.17, सारे के सारे यूज हो जाएंगे, और 0.2 में से कितने यूज होंगे भाई?
Zero point one seven.
ठीक है। अब बेटा बचेंगे कितने? Left, L stand for left.
Zero point zero three रह जाएंगे।
जी बेटा ये जीरो रह गए और ये कितने रह गए? Zero point zero Three moles
Zero three.
Zero point zero three three.
Of NaOH, ये बेटा रह गए हैं, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं, पता नहीं पूरा भी आएगा इधर या नहीं। बेटा देखो आपने जब NaOH डाला तो NaOH पहले किससे रिएक्शन करेगा, क्या कहा था उसने?
HCl sir.
HCl सारे का सारा खत्म हो गया, अब NaOH किससे रिएक्शन करेगा?
HClO से।
लेकिन अब ये बताओ कि NaOH बचा कितना है?
Zero point zero three.
Zero three.
जी, तो अब इनिशियल मोल जो NaOH के हैं वो 0.03 और HClO के कितने मोल है बच्चों?
Zero point one seven.
0.17, इससे रिएक्शन होगा, NaClO बनेगा, साथ में वाटर बनेगा। देखो ना ये NaH को रिप्लेस करेगा ना। अच्छा यूज कितने होंगे? जो लिमिटिंग रिएक्टेंट होता है उससे देखा करें। NaOH is the limiting reactant, तो 0.03 सारे यूज होंगे, 0.03 यूज होंगे, और बेटा लेफ्ट या जो न्यू मोल्स बनेंगे जरा देखिएगा आप। बेटा ये खत्म। बताओ HClO कितना बचा?
Zero point one four.
0.17 में से बच्चों माइनस करो 0.03।
Zero point one four.
0.14 ये लेफ्ट। NaClO कितना बना?
Sir zero point one four.
Zero point one four.
गलत।
Zero point zero three.
Zero point zero three.
बेटा भूल गए हो, एएस में क्या करते थे भाई, जितना यूज होगा उतना NaClO नहीं बनेगा क्या?
Zero point zero three.
बोलो।
Yes sir.
Yes sir.
देखो ये जो आप लोग कह रहे हो ना 0.14, ये बहुत कॉमन मिस्टेक है, ये बहुत बच्चे करते हैं भाई। 0.14 ये वो HClO है जिसने रिएक्शन किया या नहीं किया, बताओ।
नहीं किया।
Unreacted.
नहीं किया।
नहीं किया, अनरिएक्टेड। कितने HClO ने रिएक्शन किया, कितने मोल्स HClO के रिएक्ट हुए?
Zero point
0.03। तो भाई जितना यूज हुआ उतना NaClO बनेगा ना, इतना यूज हुआ है तो आपके पास NaClO बनेगा 0.03। भाई टोटल वॉल्यूम कितना है? 1000, तो यही कंसंट्रेशन होगी बच्चों, कंसंट्रेशन यही होगी। तो अब हम इस तरह करते हैं, जरा मुझे क्या बताओ, एट दी एंड आपके पास क्या बचा? एक सॉल्ट है बेटा और एक क्या है बोलो?
HClO.
वीक एसिड और एक सॉल्ट, ऐसे ही है।
Yes sir.
अब बेटा आप
सर सॉल्ट दो नहीं होंगी?
ठीक है NaCl भी है, लेकिन वो बफर के तौर पर काम नहीं करेगा, NaClO करेगा, क्योंकि वीक एसिड का सॉल्ट होना चाहिए ना बेटा। हमने क्या पढ़ा था? Weak acid and its salt. तो ये जो NaCl है ये कौन से एसिड का सॉल्ट है?
HCl strong.
Strong acid का। बेटा बफर के लिए जो सॉल्ट है वो कौन से एसिड का होना चाहिए? कंडीशन क्या है, वीक एसिड या strong acid?
Weak acid.
Weak acid.
Weak है।
वीक एसिड। तो इसलिए NaClO मैटर करेगा, NaCl नहीं करेगा। तो मैं आपको बफर बनाकर दिखा देता हूं ना। HClO बन, अभी बचा हुआ है, HClO ये आयोनाइज होगा, H plus ClO minus, NaClO completely dissolve होगा, Na plus ClO minus. पर इसी तरह होता था ना।
सर HCl strong है पर HClO weak है।
हाँ, HClO is weak, उसने बताया भी होगा बेटा, उसने आपको बताया भी, देखो ना लिखा हुआ है HClO is a weak acid, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है।
ठीक है।
अब देखो आपने K का एक्सप्रेशन लिखना है भाई, HClO के लिए लिखोगे ना, Ka is equal to concentration of H plus concentration of ClO minus। बताओ ये ClO minus कहां से आ रहा है?
Sir salt से आ रहा है।
सॉल्ट।
सॉल्ट और डिवाइडेड बाय अनआयोनाइज्ड एसिड। तो बेटा वैल्यूज पुट करनी है, देखो Ka गिवन है, Ka is given, Ka कितना है आपके पास, मैं यहां लिख देता हूं 2.9 times 10 raised to power minus 8, H ions are unknown। बेटा ClO, ClO minus salt है, सॉल्ट की कंसंट्रेशन ये निकाली हुई है आपने 0.03 और एसिड की कंसंट्रेशन भी बेटा आपने ये निकाली हुई है 0.14। तो बच्चों जरा बताओ एच आयन कितने आ रहे हैं, आंसर बता दो डायरेक्ट।
1.35 times 10 to the power minus 7.
अब बेटा पीएच के फॉर्मूला में पुट करो, क्या आंसर आ रहा है?
Six point eight seven.
Six point eight seven.
जी 6.87 आ रहा है, ठीक है। अब देखो बेटा थोड़ा सा टेढ़ा सा क्वेश्चन है ना ये, इसमें वो बफर आपसे बनवा रहा है भाई। देखो ना उसने क्या किया है, उसने शुरू में कोई बफर नहीं बनाया, उसने क्या किया सुनो मैं आपको दोबारा बताता हूँ। क्लोरीन का वाटर से रिएक्शन करवाया ना तो दो एसिड बने, एक HCl और एक HClO, दोनों के इक्वल मोल्स हैं। फिर वो कहता है भाई आपने इसमें NaOH डाला, NaOH आप इसमें एक्सेस में डाल रहे हो या कम अमाउंट में डाल रहे हो भाई?
Excess.
एक्सेस में डाल रहे हो। जब बेटा आप एक्सेस में डाल रहे हो तो डेफिनेटली HCl तो उसने सारे का सारा यूज कर दिया, देखो सारे का सारा HCl खत्म, जो थोड़ा सा NaOH बचा था वो किससे रिएक्शन कर रहा है, अब वीक एसिड से रिएक्शन करेगा। अब NaOH क्योंकि अब थोड़ा सा रह गया था, अब NaOH लिमिटिंग रिएक्टेंट है, HClO बच गया, इतना HClO बच गया वीक एसिड, और इतना सॉल्ट बना है भाई।
कैसे 0.03? जितना वीक एसिड यूज होगा उतना ही उसका सॉल्ट बनेगा। तो अब आपके पास सॉल्ट की कंसंट्रेशन भी आ गई, एसिड की भी आ गई, के ए का एक्सप्रेशन लगाया, वैल्यूज पुट की, वहां से एच एन निकाली और पीएच के फॉर्मूला में उसको पुट किया।
सर
जी बेटा,
सर आपने शुरू से वो कैसे ली मोल्स कंसंट्रेशन की जगह?
सर
उसने कहा है कि क्लोरीन को आपने डिसॉल्व किया है ऐसे सोल्यूशन में जिसका टोटल वॉल्यूम 1000 क्यूबिक सेंटीमीटर है। तो जब टोटल वॉल्यूम 1000 हो तो जो मोल्स होते हैं वही कंसंट्रेशन होती है, क्योंकि कंसंट्रेशन मैंने क्या लिखा था, मोल्स इन 1000, तो ये मोल्स जितने निकल रहे हैं ये 1000 में ही आ रहे हैं ना बेटा, क्योंकि टोटल वॉल्यूम 1000 है।
ठीक है।
सर अगर
जब भी, जब भी टोटल वॉल्यूम 1000 हो ना बेटा, जब भी टोटल वॉल्यूम 1000 हो तो जो आपके मोल्स आ रहे होते हैं वही आपकी कंसंट्रेशन होती है। जी बेटा, दूसरा स्टूडेंट क्वेश्चन पूछ रहा है,
सर अगर हम इसमें खाली एच सी एल ओ की पीएच निकालेंगे वीक एसिड के तौर पर तो वो गलत आएगी।
किसके निकालेंगे?
मतलब H C L O weak acid है तो हम वीक एसिड की पीएच निकाल लें।
नहीं, उस तो सोल्यूशन में एच आयन भी है ना बेटा, एच सी एल के एच आयन भी हैं।
सर से अगर हमें 500 सी एम क्यूब दिया होता इसकी जगह, so we times the moles by 2।
हाँ, फिर आपको बेटा ये करना था कि आपने वो जितने भी मोल निकाले थे आपने उसको इक्वेट करना था, भाई कितने मोल्स 500 में आ रहे हैं तो 1000 में कितने होंगे एक्स।
ठीक है।
सर हमें पता चलेगा कि ये सॉल्ट और वीक एसिड है क्योंकि सॉल्ट में और एसिड में दोनों में सेम नेगेटिव आयन होगा, राइट?
ठीक है, नहीं नहीं नहीं, दोबारा पूछे।
मैं कह रही हूँ हमें ये ऐसे पता चलेगा कि ये जो सॉल्ट है ये वीक एसिड का ही है क्योंकि सॉल्ट और
नहीं नहीं, फॉर्मूले से पता चलेगा। नो नो बेटा, फॉर्मूले से पता चलेगा। देखो एक आपके पास कंपाउंड है एच सी एल, उसका जो सॉल्ट बनेगा वो एन ए सी एल है, सिर्फ एच की जगह मेटल आ गया। एक आपके पास एसिड है एच सी एल ओ, उसका सॉल्ट बनेगा N A C L O.
मतलब दोनों में same Negative ion है ना?
बेटा इसको क्यों नहीं देख रहे आप कि एसिडिक एच की जगह पॉजिटिव आयन आएगा, बाकी फॉर्मूला सेम रहेगा।
ठीक ठीक है।
चार्ज को मत देखें, आप देखें कि आपका फॉर्मूला जो है सिर्फ एसिडिक हाइड्रोजन की जगह कोई पॉजिटिव आयन आएगा, that is the salt.
Sir question twenty one में भी बफर का क्वेश्चन है।
काफी है बेटा, ये तो मैंने आगे अभी और भी कराने थे, एक और करवा देता हूँ फिलहाल। एक हमने अभी कहाँ पे किया है, सेवनटीन, सेवनटीन पे आ जाएं
सर आपकी आवाज़ कट रही थी, आपने यही कहा है ना कि अगर हमने सॉल्ट बनाना है किसी एसिड का तो हमने बस एच आयंस निकाल देने हैं।
बेटा, दोबारा पूछो क्या कह रहे हो?
सर वो आपने यही कहा है ना अभी कि अगर हमने कोई सॉल्ट बनाना है एसिड से तो हमने बस एक एच प्लस निकाल देना है उसमें से और मेटल लगा देना साथ।
हाँ, एच निकाल कर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अगर आप एच निकाल दें तो उसकी जगह कोई भी पॉजिटिव आयन बेटा आप लगा सकते हैं। अच्छा बेटा मुझे आप जरा बता दें कौन कौन से क्वेश्चंस बेटा, कौन।
ठीक है सर, thank you.